शीट आपको एक बैलेंस शीट गिवन है, कहता है हमारे पास प्रेफरेंस शेयर एंड बहुत सारी जानकारी गिवन है। क्या कहता है? Preference share dividend was arrear for last three year, पिछले तीन साल का प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड एरियर है। It was decide reconstruction of the company as per the following scheme which duly approved by the court, और कोर्ट ने इजाजत दे दिया है कि आप रिकंस्ट्रक्शन करिए। पहला पॉइंट कहता है preference share convert into seven percent preference share fifty rupees each fully paid, यानी पहले हमारा प्रेफरेंस शेयर जो था वो सौ रुपए वाला था, अब हमने क्या करा, प्रेफरेंस शेयर होल्डर का पहले रेट था सिक्स परसेंट, अब बोला भाई तेरा रेट कर देते हैं, पता है कितना हम, और हम पचास रुपए का ईच फुल्ली पेड अप कर देते हैं, कन्वर्ट कर दिया उसका। यानी तेरे पहले थे पांच हजार शेयर, अब रहेंगे तो तेरे पांच हजार ही शेयर, लेकिन जो पहले तेरे को सौ रुपए वाला था अब उसको कितने में कन्वर्ट कर दिया, पचास में। देखिए जनरल एंट्री कैसे होगा, एक दो आपको देखोगे तो थोड़ा क्लियरिटी बनेगा। एंट्री नंबर ए, हम पहले इस वाले प्रेफरेंस शेयर को यहां से हटाएंगे जो कि हमारा six percent preference share capital account debit, ठीक है, और टू, अब नए वाला प्रेफरेंस शेयर देंगे तो उसको क्रेडिट करेंगे, कितने परसेंट वाला, seven percent preference share capital account. Sir इस बैलेंस शीट में से पूरे पांच लाख खत्म हो जाएगा, और नंबर ऑफ आपको पता है कि कितने थे, पांच हजार थे, तो मैं अगर यहां पे काउंट करूं तो पांच हजार, अब लेकिन मैं पचास रुपए का दूंगा, दैट इज टू फिफ्टी। अब मैच नहीं हो रहा, बाकी हो गया फायदा, तो रिकंस्ट्रक्शन ढाई लाख। पहली एंट्री मैंने कर दिया आपके सामने, किसी बच्चे को कोई दिक्कत है तो बताइए, मैं दोबारा भी बता देता हूं। सर कहानी क्या थी कि प्रेफरेंस शेयर होल्डर जो पहले से था हमारे बैलेंस शीट में, उसको बोला भाई तू तो अब तेरा छह परसेंट था, अब तेरा परसेंटेज हम बढ़ा रहे हैं, और बढ़ा के कितना कर रहे हैं, तो पहले जो तेरा परसेंटेज था उसको हम बढ़ा रहे हैं, यानी बैलेंस शीट में से तो हट गया, तो इसलिए डेबिट करके बैलेंस शीट से निकल गया। सात परसेंट कर रहे हैं, लेकिन शर्त यह भी है कि तेरे को सौ रुपए का नहीं मिलेगा अब एक प्रेफरेंस शेयर, अब तेरा एक प्रेफरेंस शेयर हो जाएगा पचास रुपए का। अब इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि बाकी के पचास बाद में प्रेफरेंस शेयर होल्डर से मांगेंगे, बोला हमारा शेयर ही पचास का हो चुका है अब। तो ऐसे सिचुएशन में मैंने ढाई लाख रुपए का उसको नए वाला प्रेफरेंस शेयर दे दिया, जो कि कितने परसेंट वाला था, सात, और बाकी का डिफरेंस जो भी था हमारा फायदा हो गया कितने का, पूरे ढाई लाख का, जिसे हमने कहा भेज दिया रिकंस्ट्रक्शन।
क्लियर है? पहला पॉइंट बताइए किसी को, एक एक पॉइंट पढ़ के और धीरे धीरे करना है। बी पार्ट कहता है sir equity share shall be reduce to three. अब एक होता है रिड्यूस बाय और एक होता है रिड्यूस टू। अगर मैं रिड्यूस की बात करूं तो इसके अंदर सर दो पॉइंट होते हैं, या तो एग्जामिनर बोल सकता है रिड्यूस टू या बोल सकता है रिड्यूस बाय, शब्द लगा होगा। जैसे यहां पे टू लगा हुआ है मतलब अमाउंट से पहले। अगर मैं रिड्यूस टू कहता हूं तो इसका मतलब वो उतने का ही बच गया है। अगर मैंने कहा कि दस रुपए वाले हमारा ईच एक शेयर था, इसको रिड्यूस टू कर दो, रिड्यूस टू फोर, तो इसका मतलब नाउ न्यू जो शेयर होगा वो कितने का होगा, चार रुपए का ही होगा। अगर मैं कहता हूं दस रुपए वाला एक शेयर था और आप इसे कर दो रिड्यूस बाय फोर, इसका मतलब सर जो न्यू वाला होगा वो कितने का होगा, छह का। तो ये फर्क है, और बाकी मेरे हिसाब से थोड़ा बहुत बच्चों को पता होगा कि क्या है ये, ठीक है। तो हमारे वाले क्वेश्चन के अंदर बोलता है अब तीन का हो गया भैया फुल्ली पेड अप, यानी पहले दस रुपए का हुआ करता था, तो भैया पुराने वाले को तो हटा ही दो। तो equity share capital account debit, मैं बीइंग नहीं लिख रहा, बीइंग वही होगा जो लास्ट क्लास में चर्चा किया था। क्या होगा, प्रेफरेंस शेयर कन्वर्ट इनटू, जो हमारा स्टेटमेंट लिखा है, preference share convert into seven percent preference share and fifty rupees each fully paid up, यानी यही स्टेटमेंट सेम लिखा जाएगा, बस अपनी लैंग्वेज में थोड़ा कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो मैंने क्या लिखा, इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट, पहले इससे से सारा बाहर निकालो, कितना है हमारा, चार लाख। अब हम उसको क्या देंगे, नए वाला इक्विटी शेयर टू न्यू। अब बताएगा कौन बताएगा नए वाले इक्विटी शेयर चालीस हजार वालों को कितने रुपए देने हैं। सवाल कहता है कितने देने हैं, तीन, मतलब सर एक लाख। इसके बाद आगे आ जाता है हमारा जो फायदा हुआ उसे कहां पहुंचा दे, रिकंस्ट्रक्शन, कितने, दो लाख अस्सी हजार। किसी बच्चे को कोई डाउट?
भैया एक जीरो का।
हाँ लगा रहे लगा रहे, दो अस्सी। बीइंग प्रेफरेंस शेयर, ओ प्रेफरेंस थोड़ी है, equity share capital reduce to three पर शेयर।
बताइए, समझ में आ रहा है? तीसरा, the debenture holder agree waive, एक बीस एक बीस, ठीक है। The debenture holder agreed, debenture holder agreed waived, waive का मतलब होता है छोड़ना। मैंने कहा था इसमें शब्दों की कलाकारी होगी एग्जामिनर के तरीके से, वर्ड वो जितना घुमा सकते हैं ट्विस्ट करेंगे, होगा काम आसान। वेव्ड का मतलब छोड़ना, 50% ऑफ एक्रूड इंटरेस्ट, कहता है डिबेंचर होल्डर ने अपना 50% ब्याज ही छोड़ दिया, बोला नहीं लूँगा। यहाँ पे देखिए एक्रूड इंटरेस्ट कितना है, तो ये इसकी बात कर रहे हैं। Debenture holder agree to waive off 50% accrued interest. अब सवाल ये आता है कि भैया इसने 50% छोड़ दिए हैं तो बाकी के 50% लिए हैं या बाद में लेगा? सवाल ये आता है। अगर अभी लिए हैं तो बैंक से पेमेंट करके नक्की करेंगे उसको, अगर बाद में लेगा वो तो फिर हम एज इट इज छोड़ देंगे। तो मैं मान के चल रहा हूँ 50% उसने वेव ऑफ करे, 50% का पेमेंट कर दिया, ये अजम्पशन है। तो आप बताओ मुझे इंटरेस्ट कितने था, इंटरेस्ट कितने थे यहाँ पे सर? 30,000। 30,000 में से 50% तो हमें बोल रहा है कि हम नहीं लेंगे इसके साहब पैसे, तो इसका मतलब 15,000 रुपए का फायदा, प्रॉफिट, और बाकी का 50% दैट इज 15,000 रुपीज को आपके ऊपर दो डिपेंड करता है। मैं कह रहा हूँ जी मैं इसको पेड करूँगा, बात खत्म। तो सबसे पहले हमें इंटरेस्ट को यहाँ से खत्म करना होगा, तो मैंने लिखा interest on debenture debit, interest on debenture debit कितने रुपए सर? 30,000। अब बैंक से भी कुछ पेमेंट करेंगे तो उसके लिए टू बैंक शब्द का इस्तेमाल, जितना पेमेंट करेंगे तो बैंक से कितने पेमेंट करने वाले हैं, और टू, हालाँकि इसकी एक और एंट्री हो सकती है, पहले ड्यू की फिर पेड की, मैं डायरेक्टली पेड कर रहा हूँ, नेट एंट्री कर रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। रिकंस्ट्रक्शन, रिकंस्ट्रक्शन 15,000, तो लीजिए बीइंग क्या होगा, interest on debenture paid, interest on debenture paid, और स्टेटमेंट में लिख सकते हो 50% वेव ऑफ कह सकते हैं, फोरगो बोल सकते हैं, दोनों में से कोई भी शब्द बोला जाता है। बताइए कोई दिक्कत, कोई परेशानी?
रिकंस्ट्रक्शन आपका बोलोगे तो फायदा नुकसान नॉमिनल नेचर का मान लोगे आप इसे। सी पार्ट दोबारा समझना है। सी पार्ट में क्या कहता है कि हमारा ना डिबेंचर होल्डर है भैया, तो अगर मैं बात करूं तो सवाल में 8% डिबेंचर भी है, कुछ बच्चे यहां कंफ्यूज हो सकते हैं। 8% डिबेंचर दैट इज 2 लाख। अब कहता है कि इसके अंदर इंटरेस्ट भी दे रखा है और इंटरेस्ट that, that is 30,000, दोनों बातें अलग अलग है। ये पैसा भी डिबेंचर होल्डर का है, ये पैसा भी डिबेंचर होल्डर का है। सवाल में कहता है the debenture holder agree way of 50% interest, सवाल में इसकी बात कर रहा है, इसकी तो कोई चर्चा ही नहीं करी। तो इसके बारे में जो बच्चा सोच रहा है सर डिबेंचर का तो कुछ किया ही नहीं, तो आप गलत सोच रहे हो, इसके बारे में तो सवाल में बोला ही नहीं है कुछ। इसके बारे में बोलता है 50% पेमेंट करके खत्म करो। तो अब 30,000 रुपए का मैंने पह-, सबसे पहले लाइबिलिटी खत्म कर दिया, 15,000 की पेमेंट, 30,000 का 50% क्या होता है 15,000, और बाकी 15,000 नहीं पेमेंट करना, मैं बच गया इसको पेमेंट करने से, फायदा हो गया, तो जिसको मैंने डाल दिया कहां, रिकंस्ट्रक्शन। समझे बात? किसी को दिक्कत? एक सवाल मैं आपसे पूछना चाहता हूं, शेयर कैपिटल 5 लाख, डिबेंचर 2 लाख, आउटस्टैंडिंग रेंट 3 लाख, total liability 10 lakh, that is liability. मैंने एक नीचे स्टेटमेंट लिखा, इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर या outstanding interest on debenture, outstanding interest on debenture not paid rupees, और आसान कर देते हैं या मैं थोड़ा मुश्किल करता हूं। मैंने बोला outstanding interest on debenture not paid. पहला सवाल मेरा जवाब देना, मैंने सवाल अभी पूछा नहीं है। पहला सवाल मुझे इंटरेस्ट अमाउंट बताइए क्या होगा। इंटरेस्ट अमाउंट जितने बच्चे लाइव सेशन में सभी फटाफट कमेंट में जवाब दे दें, और जितने बच्चे ऑफलाइन है पहले वो भी बता दें क्या होगा।
आप बताओ राहुल क्या होगा? इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर बीस हजार रुपए। सभी बच्चों का लगभग लगभग कहना है सर बीस हजार। सभी बच्चों का जवाब आ गया बीस हजार। और बीस हजार उन्होंने बताया कैसे सर? दो लाख रुपए पे और रेट दे रखा है दस परसेंट, और दस परसेंट ही ये जो होता है उसके ऊपर बीस हजार बता दिया। मैंने सेंटेंस में क्या कहा, अलर्ट रहना। मैंने सेंटेंस में कहा कि मैं इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर जो है वो पेमेंट नहीं करूँगा। मैं सिर्फ एक बात जानना चाहता हूँ कि इससे कंपनी को फायदा होगा या नुकसान। मैंने कहा आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट मैं पेमेंट नहीं करूँगा। अब बताइए फटाफट ये फायदा होगा या नुकसान? पंसिका का profit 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 profit. कुछ बच्चों को लॉस भी लग रहा है तो बताइए। सभी ने एकदम प्रॉफिट प्रॉफिट प्रॉफिट। कितने बच्चों को लॉस लगता है ऑफलाइन में? सबको प्रॉफिट, लॉस भी है भाई, फायदा लॉस, किसी को लॉस। और क्वेश्चन समझ में आया? नहीं आया। मैंने कहा कि जो आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट है ना, मेरे इंटरेस्ट जो देना था वो आउटस्टैंडिंग है भाई साहब, हमने दिया नहीं, और अब कंपनी ने डिसाइड करा कि अब हम नहीं देंगे भी नहीं। और इंटरेस्ट कितना बनता था, तो आउटस्टैंडिंग कितना रहा होगा, बीस हजार बन सकता आउटस्टैंडिंग। मैंने कहा कि नहीं देंगे। तो जब बोला कि भैया आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट नहीं देंगे, तो मेरा सवाल था कि जब हम उसे इंटरेस्ट नहीं पेमेंट कर रहे हैं तो एज अ कंपनी को ये बेनिफिट हो रहा है या नुकसान हो रहा है। तो नाइंटी परसेंट बच्चों का जवाब जो है वो प्रॉफिट के पॉइंट में आ रहा है। राबिया का पता नहीं एक लाख अस्सी हजार कहाँ से आ रहा है, समझ में नहीं आ रहा। बताइए अब आपका प्रॉफिट लग रहा है लॉस? क्वेश्चन समझ में आया? क्वेश्चन समझ में आया सभी को? तो यहाँ पे जो हमारा आंसर होगा, यहाँ पे जो आंसर होगा, आंसर होगा ना ही प्रॉफिट होगा और ना ही लॉस होगा।
अब मेरी बात सुनिएगा सर, लाइबिलिटी वही है जो इसके अंदर है, जो इसके अंदर है ही नहीं मतलब लाइबिलिटी नहीं, सीधी सी बात है। जो इसके अंदर है ही नहीं बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में, तो इसका मतलब वो लाइबिलिटी भी नहीं है। जब ये लाइबिलिटी था ही नहीं और एडजस्टमेंट में कह रहा है कि हम आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट को पेमेंट नहीं करेंगे, तो भाई पहले भी हम यही मान के चल रहे थे। अगर मैं पहले कंसीडर करता कि आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट का पेमेंट करना है तो मैं यहाँ लिखता ना आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट, और अब लिखने के बाद बोलता मैं पेमेंट नहीं करूँगा या पेमेंट नहीं करना है, तो फायदा था। यानी फायदा या नुकसान आप पहले चेक करोगे आपके पास है या नहीं है। अगर आपके पास पहले है ही नहीं और आपको बोला जाए उसको पेमेंट नहीं करना है, तो इसका मतलब आपका नो प्रॉफिट नो लॉस। बहुत सारे बच्चे जो बोल रहे थे प्रॉफिट या लॉस, ये दिक्कत होती है बच्चों को। मैं एक कॉन्सेप्ट समझाने की कोशिश कर रहा हूं, पहले समझो मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं। यानी अगर आपने बोला सर इसका पे-, देखो कॉन्सेप्ट क्या बनता है और जो सोच बनती है, जो बच्चों की सोच बनती है, सोच क्या बनती है सर, आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट है, देना है, और आप कह रहे हो कि नहीं देना है, तो चलो हमें कुछ पैसा देना ही नहीं पड़ रहा, तो इसका मतलब फायदा हो गया। सोचने का ये हमारा नजरिया होता है। लेकिन आप ये भी सोचिए सर आप आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट बोल रहे हो नॉट पेड, लेकिन ये आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट था ही कहां? अगर पहले था ही नहीं आपके बैलेंस शीट में और आप बोल रहे हो नॉट पेड, तो इसका मतलब पहले भी हम मान के चल रहे थे कि नहीं पे करना। अगर आप पहले मान लेते कि पेमेंट करना है तो दिखाते, अगर नहीं दिखाने तो आपके मन में पहले से ये कि आप पेमेंट करने वाले ही नहीं हो, और नीचे बोलते नहीं पेमेंट तो भाई कोई नहीं। अगर मैं कह देता कि आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट पेड, तो पहले लाइबिलिटी था क्या आपके पास? पहले आपके पास ये लाइबिलिटी है आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट का? नहीं है। और मैंने कहा आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट पेड करेंगे। अब, अब बताओ नुकसान या फायदा? पहले आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट है क्या, लेकिन आपको बोला गया पेड करिए, तो लाइबिलिटी था नहीं, और फिर भी हमें लाइबिलिटी का पेमेंट करना पड़ेगा कुछ रीजंस की वजह से, तो अब मेरा क्या होगा? लॉस होगा। समझ रहे हो पॉइंट? यानी सर अगर बैलेंस शीट के अंदर मान लेते हैं इसके अंदर दस हजार रुपए है और मैंने बोला इसको पेड कर दो, तो सर कोई फायदा कोई नुकसान नहीं, दस था दस दे दिया। अब इसके अंदर है ही नहीं और मैंने बोला पेड कर दो, तो आपका टोटल लॉस। इसके अंदर है ही नहीं और मैंने बोला पेमेंट नहीं करना है, तो कोई प्रॉफिट कोई लॉस नहीं। समझ रहे हो? यानी लाइबिलिटी का मतलब वही होता है जो बैलेंस शीट के अंदर हो। समझे बात आप?
यहां तक पॉइंट क्लियर है आपको? अगर ये क्लियर है तो एक एडजस्टमेंट देखते हैं क्या कहता है हमारा। अब ये मैंने इंटरेस्ट का लिया, अब चाहे डिविडेंड का हो चाहे प्रेफरेंशियल डिविडेंड का, कोई भी कॉन्सेप्ट यही फॉलो करना है। क्या कहता है? एरियर, एरियर मतलब outstanding of preferential dividend is to be cancel, यानी प्रेफरेंशियल डिविडेंड होल्डर को कुछ पैसे जो देने थे उसको हम कैंसिल करने जा रहे हैं। तो पहले चेक कर लो भैया, तुमने पहले माना भी था देना है, क्या माना है कि आपने देना है? अगर आप बोलते कि preference share holder dividend, dividend कैसे निकलता, 6% निकाल देते 5 पे, जो कि आता है 30,000 रुपए। आप बोल रहे हो सर 30,000 रुपए प्रेफरेंस शेयर का डिविडेंड पिछले 3 साल से नहीं दिए, इसने लाइन कह दिया है कि पिछले, तो अगर मेरे से पूछो ना सर प्रेफरेंस शेयर होल्डर का डिविडेंड, तो मैं कहूँगा सर प्रेफरेंस शेयर होल्डर का डिविडेंड कितना है, 90,000। अगर मुझसे पूछते हो कितना बन सकता है तो मैं बोलूँगा 90,000। मैंने बोला कि पेमेंट ही नहीं करनी सर, अगर पेमेंट ही नहीं करनी तो पहले चेक करो कि बैलेंस शीट में एग्जिस्ट है क्या, प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड पहले से बैलेंस शीट में है एरियर। अगर एरियर होता तो यहां लिखा होता ना एरियर प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड 90,000, ऐसे कुछ लिखा होता। क्या है हमारे बैलेंस शीट में पहले से लिखा हुआ? नहीं। और नीचे बोल रहे हो कैंसिल कर रहे हो, तो कोई फायदा कोई नुकसान? इसकी एंट्री करेंगे फिर नो एंट्री, इसकी कोई भी एंट्री। अगर वही यहां पे 90,000 लिखा हुआ होता और नीचे बोल देते कैंसिल, तो फायदा हो जाता हमारा। समझ रहे हो बात को? फिर क्या हो जाता हमारा, फायदा हो जाता। और चाहे मैं बोल देता कि 90,000 में से 50% पे कर रहे हैं तो भी फायदा हो जाता। अगर वही यहां पे प्रेफरेंशियल डिविडेंड ना होता और नीचे कैंसिल की जगह पे मैं लिख देता कि सर पेड करना है अब, तो क्या करते हैं, फायदा या नुकसान? तो लॉस हो जाता, क्योंकि पहले था नहीं लेकिन अब भी मुझे पेड करना पड़ेगा। समझ में आई बात आपको? समझ में आया? तो यानी जो हमारे यहां पे, ये बहुत गर्म हो गया आज तो, जो हमारे क्वेश्चंस के अंदर देखा जाए एडजस्टमेंट 1 हो गया, 2 हो गया, 3 हो गया, डी में कहता है arrear of preferential dividend is to be cancel. आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए सर प्रेफरेंशियल डिविडेंड कैंसिल किया जा रहा है और पहले था भी नहीं और अब कैंसिल किया जा रहा है, मतलब हम पहले से ही कैंसिल मान चुके थे, तो नो प्रॉफिट नो लॉस और इसकी कोई भी एंट्री नहीं। इसके लिए आपको नोट देना पड़ेगा, नहीं होगा तो मतलब ऐसा नहीं छोड़ देंगे, लास्ट में नोट देंगे कि point number D preferential dividend हमारा लाइबिलिटी नहीं था और not consider as a liability in the balance sheet and cancel, then no need to any entry pass, कोई एंट्री पास करने की जरूरत नहीं।
चलिए sir, creditor, the creditor agree to waive thirty percent. Waive क्या है? छोड़ देना। तो क्रेडिटर बोलता है जा मैंने तीस परसेंट क्लेम छोड़ दिया। भाई क्रेडिटर अगर तू तीस परसेंट क्लेम छोड़ रहा है तो हमारा फायदा हो गया। क्रेडिटर है कितने का चेक करते हैं, तो भैया क्रेडिटर था हमारा एक लाख पचपन हजार का, तो इसका तीस परसेंट अगर हम निकाले तो कितना बनता है, कितने बनते हैं निकालो कैलकुलेटर पे, कैलकुलेटर पे निकालो, छियालीस हजार पांच सौ। यानी सर छियालीस हजार पांच सौ रुपए का जो क्रेडिटर है वो क्रेडिटर को पैसे नहीं देने हैं, बाकी का पैसा दे देंगे, समझ रहे हो? तो यहां पे मेरी एंट्री क्या करेंगे सर, क्रेडिटर अकाउंट डेबिट और टू रिकंस्ट्रक्शन पैंतालीस छियालीस हजार पांच सौ। अब बच्चे का एक का सवाल आएगा, सर इसका ऐसे नहीं करेंगे कि सारा क्रेडिटर को डेबिट फिर क्रेडिट करके न्यू क्रेडिटर कुछ ऐसे, तो ये वाला पॉइंट सिर्फ शेयर्स के ऊपर एप्लीकेबल होता है, बाकी किसी शेयर्स या डिबेंचर पे बाकी अदर लाइबिलिटी को जितना फायदा हुआ सिर्फ उसी से एंट्री कर, ठीक है। जैसे यहां पे क्या करा था सर, यहां पे भी फायदा था तो सीधा फायदा करते ना न्यू पुरानी, क्योंकि यहां पे ना शेयर्स का फेस वैल्यू चेंज हो रहा है इसलिए करना पड़ रहा है। तो शेयर्स वाले में आपको पूरा लेना पड़ेगा, बाकी के अंदर तो ये दिखाना पड़ेगा। चलेगा। अब रही बात, यहां कुछ बच्चे बोल सकते हैं क्या क्रेडिटर का पेमेंट नहीं करेंगे। नॉर्मली क्रेडिट इंटरेस्ट को पेमेंट करते हैं, डिविडेंड को पेमेंट करते हैं और बाकी किसी को पेमेंट नहीं करते। अगर हम सभी का ही पेमेंट करने लग गए तो कंपनी तो ठीक ठाक कंडीशन में है भाई, तो हम मान के चल रहे हैं कि पेमेंट नहीं करेंगे, ठीक है। अगली लाइन में क्या कहता है सर, ऑल एसेट्स वैल्यूड, कहता है बिल्डिंग हो गया दो पचास का। सर बिल्डिंग कितने का था? दो पंद्रह, अब कितने का हो गया, बढ़ गया। बिल्डिंग अकाउंट डेबिट, मैं लिखता जा रहा हूं। बिल्डिंग के बाद देखते हैं प्लांट दो पच्चीस, पहले कितने का था? दो पचपन, यानी इसमें लॉस हो गया, इसको अलग से एंट्री करेंगे। फर्नीचर पचपन, पहले कितने का था फर्नीचर, ये भी लॉस हो गया अगली एंट्री में। स्टॉक अस्सी, पहले कितने का था, ये भी लॉस। डेटर सत्तर, पहले कितने का था डेटर पिछहत्तर, ये भी लॉस। कहता है all writing off other fictitious assets. Sir fictitious assets क्या है, जो लिस्ट लिखवाई थी। Plant to be written off so far as possible, कहता है कि प्लांट को, plant sorry patent to be written off as far as possible. आपको पेटेंट भी दे रखा है सवाल में, दे रखा है पेटेंट, कहता है इसको भी रिटर्न ऑफ करना है लेकिन जितनी जरूरत पड़े उतनी करना।
अब जितनी जरूरत कितना वो लास्ट में देख लेंगे। Capital reserve is to be continue in the balance sheet, और जो कैपिटल रिजर्व हमारे पास पड़ा हुआ है ये as it is balance sheet के अंदर जाएगा नए वाले में। Draft journal entry affect the above scheme and prepare the post reconstruction balance sheet, prepare new format as per new format, नए फॉर्मेट के हिसाब से बैलेंस शीट बनाना है। यहां तक समझ में आ रही बात अब? यानी सर अब मुझे बिल्डिंग वाली एक एंट्री कर देनी है, बिल्डिंग टू रिकंस्ट्रक्शन। सर कितने रुपए का फायदा पहुंचा यहां? मैं बीइंग नहीं लिख रहा इसका, चलेगा ना? कितने का फायदा? पैंतीस, थर्टी फाइव। अगले पेज पे चल लेते हैं, लॉसेस की एंट्री कर लेते हैं। किस किस का? रिकंस्ट्रक्शन डेबिट, क्या क्या के पे था? प्लांट, फर्नीचर, स्टॉक, डेटर, इसकी इकट्ठी कंबाइन एंट्री कर सकते हैं। और इसके बाद एक और था आ, पेटेंट का तो अभी पता ही नहीं है ना कितना करना है। बाकी प्रॉफिट एंड लॉस और discount, profit and loss, discount. अब चलिए प्लांट बताइए कितने का डिफरेंस आया। आप देखिए आपके टेन ईयर का ही क्वेश्चन नंबर एक है, अभी नए वाला टेन ईयर मार्केट में नहीं आया, जो आएगा उसी का मैं दिखा रहा हूं आपको। तो कहां गया भाई? पहले बिल्डिंग की बात कर ली, प्लांट कितने का कम हो रहा है? प्लांट कितने का? Furniture, stock, debtor, plant and machinery, नहीं पी एंड एल चार अस्सी और बीस और बीस। चलिए सर अब इन सबको जोड़ के इकट्ठा लिख देंगे यहाँ पे। आप जोड़ दीजिए इसको, क्या बनता है? एक लाख, चार लाख तो अकेला यही है, नहीं चार लाख है, पांच लाख, ठीक है, समझ में आ रहा है? अब एक पेटेंट वाला पॉइंट रह रहा है। पेटेंट का कहना क्या था, एक चलो एक बनाना पड़ेगा अकाउंट। सर कौन सा अकाउंट बनाए? रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट। यहां से पता चलेगा पेटेंट के साथ क्या करना है। ऑल्दो बिना अकाउंट बना के भी हो जाएगा, लेकिन मैं अकाउंट बना ही देता हूं। Reconstruction account, particular amount. Sir सबसे पहले फायदे नुकसान की बात। नुकसान में क्या आ जाएगा? To plant, to furniture, to stock, to debtor, to profit and loss, to discount. Sir ये आ जाएगा तीस, पाँच, दस, पाँच, चार अस्सी, बीस साल। फायदे में क्या था? By preference share capital, by equity share पे भी कमाया, बाय इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर पे भी कमाया, बाय बिल्डिंग पे भी कमाया था, और किसी पे कमाया क्या? ये देखिए सारे जहां जहां रिकंस्ट्रक्शन क्रेडिट में फायदा है, यहां ढाई लाख, दो अस्सी, और बाकी आप बताइएगा ढाई लाख, दो अस्सी, पंद्रह हजार और पैंतीस हजार। और कुछ था? नहीं था। देख बिल्डिंग हो गया, क्रेडिटर रह गया छियालीस पाँच सौ, creditor by creditor. Sir total करते हैं, अब दोनों साइड टोटल मैच नहीं होगा ना, हम करते हैं डेबिट ढाई लाख, दो अस्सी, पंद्रह हजार, पैंतीस और sir six two six five double zero, six two six five double zero, patent पैंतालीस हजार, पैंतालीस हजार, तीस, छिहत्तर पांच सौ डिफरेंस आ रहा है। अब पढ़ लेते हैं लाइन क्या कहता है। कहता है patent to be written off as far as possible. अगर आपको लगता है रिटर्न ऑफ करना है तो कर दीजिए। इसका कहने का मतलब था अगर हमारा ये वाला साइड अगर ज्यादा हो रहा होता ना तो पेटेंट रिटर्न ऑफ नहीं करते। रिटर्न ऑफ का मतलब आप पेटेंट को कम करोगे, कम करोगे तो इधर आएगा। तो अगर इस साइड मान लेते हैं कि इधर डिफरेंस जो बच रहा होता है, जैसे अभी छिहत्तर पांच सौ बच रहा है, और मान लो पेटेंट होता अस्सी हजार का, पेटेंट कितने का होता, तो हम अस्सी कम नहीं कर सकते थे, सिर्फ छिहत्तर पांच सौ कम करते और बाकी पेटेंट बच जाता। समझ रहे हो? अब यहां पे पेटेंट हमारा इतने का नहीं है, पेटेंट कितने का है, पेटेंट कितने का है, पैंतालीस हजार। तो सर ये पैंतालीस और जो बाकी बच गए वो चला जाएगा to capital reserve, that is इकतीस। अब ये दो जर्नल एंट्री और भी करनी होंगी आपको, पेटेंट रिकंस्ट्रक्शन टू पेटेंट। अगले पॉइंट की बात करते हैं, रिकंस्ट्रक्शन टू कैपिटल रिजर्व।